आज इस पुटिकिलर वीडियो में हम लोग क्वांट्स का टाइम स्पीड इन डिस्टिंस का पार्ट 3 करने बाद है इसके पहले अल्रेडी हम लोगों ने पार्ट 1 और पार्ट 2 में कुछ दिसकेशन किये हैं इस पुटिकिलर चैप्टर के ऊपर जहां पर पार्ट 1 में हम लो सब्सक्राइब करें इन दोनों पार्ट को मिला कर मैंने बहुत सारे ऐसे टाइप के ऊपर क्वेस्टिंस सॉल्व करा है जो आपकी इंग्जामिनेशन पॉइंट अग्यू से काफी इंपॉर्टिंट हो सकता है इन दिस पार्ट इस हम लोग कुछ क्वेस्टिंस ऐसे सॉल्व करेंगे जो कि मेनली एक सिंगल टाइप के ऊपर है लेकिन बहुत ही फ्रीक्वेंटली एक्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और वो टाइप है मीटिंग ओ वेकल्स ठीक है तो हो सकता है मानके चलो एक ट्रे इस पर्टिक्वेशन के ऊपर बहुत सारे क्वेस्टिंस बनते हैं जो कि टाइम स्पीड इन दिस्टिंस के एक इंटिग्रेल पार्ट में आ जाते हैं फ्रॉम दे पॉइंट पॉइंट आप इग्जामिनेशन तो इसी पर्टिक्विलर मॉडल के ऊपर हम लोग कुछ टाइ इस पर्टिक्विलर वीडियो में मैं आपको दो तरीकिसी चीज़ों को समझाऊंगा पहली बात तो मैं आपको conceptually समझाऊंगा कि अगर आपको ऐसे questions दिये जाते हैं तो of how to approach the questions conceptually जो कि आपके लिए काफी important होगा क्योंकि आपको एक logic समझ में आएगा जिस logic के तूह आप इन questions को solve कर सकते हो and after that I am also going to show you some tricks and techniques कुछ formulas मैं आपके साथ share करूंगा जिसके तूह ऐसे type of questions को आप बहुत ही जल्दी competitive examinations में solve कर सकते हो saving yourself a lot of time right so with that being said आप इस video को last तक देखो and try to understand कि किस तरीके से meetings related questions को आप solve कर सकते हो so let's start this video before moving forward with the video मैं आपके लिए एक important announcement करना चालता हूं और वो यह है कि class test ने आपके लिए already एक full-fledged course launch कर दिया है जो कि आपकी UG entrance examination के preparation के लिए एक one-stop solution होने बाद है इस course में सारे important topics जो कि examinations में आते हैं A to Z covered up है with total in-depth concept का explanation, approach का explanation और कुछ important tricks and techniques भी यहाँ पर समझाया गया है इस course में जिसके साथ examination में आप जल से जल time stringent manner में questions को solve कर सकते हैं Not only that, हम लोग यह courses different format में रखे हैं, different forms में available की हैं जिसमें आपका जो priority है उस चीज के उपर आप course में opt कर सकते हों और इन सारे courses में different levels of questions starting from basic level to advanced level step by step discuss किया गया है जिसके साथ आपका जो total understanding है जिसके साथ आपको examinations में बैठना है वो बहुत जादा strong हो जाएगा यह जो courses है इसका main bifurcation अगर आप देखोगे तो language, general और domain के जो भी subjects है वो से आप से bifurcate किया गया है जिसमें आप individually भी opt कर सकते हो और combo courses भी ले सकते हो अगर आपको इसके उपर demo classes की need है तो आप description में जो भी सारे links provided है उस पे जा सकते हो और अगर आपको batches के बारे में information चाहिए तो जो whatsapp number आप देख रहे हो on the corner of the screen इस whatsapp number पे आप अपना inquiry डाल सकते हो Now let us move on forward with the video तो सबसे पहला question जो हमारे पास है वो question यह है बहुत ही important question है तो इस question को सबसे पहले आप पढ़ो और try to understand this question by yourself मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से इस question को solve किया दबता है तो आपको क्या दिया हुआ है without stoppage a train travels at an average speed of 75 km per hour and with stoppage it covers the same distance with an average speed of 60 km per hour right for how many minutes does the train stop अब क्या है कि यहां पर बोला जा रहा है कि यह train है ठीक है मान के जलो train कुछ ऐसा है ठीक है just for an understanding तो यह train ऐसे travel कर रही है और इसका जो traveling speed है वो है 75 km per hour ठीक है and this traveling speed जो है ठीक है यह traveling speed आपको without stoppage है मतलब यह एक normal speed है जी speed के साथ यह travel कर ठीक है and यहां पर बोला जा रहा है कि जब same distance मान के चलो यह point है और यह दूसरा point है this is point A and this is point B ठीक है तो यह जो दो points है इन दोनों points की बीच में यह basic travel जब करते हैं इतना होता है without any kind of stop but जब वही train stop करकर के जाती है मान के चलो stations के बीच में से stop करकर के point B तक जा लिए which is the same distance तो overall इसका जो average जो speed हो रहा है जो average जो speed है वो 60 km per hour now as we all know average speed क्या होता है average speed is nothing as but total distance divided by the total time ठीक है अब obvious सी बात है जब आप बिना stoppage के जाओगे ठीक है ध्यान से सुनना है इस वाले part को जब आप बिना stoppage के जाओगे तब आपका अगर total time जो लगेगा वो total time कम होगा क्योंकि बिना stoppage के आप जल्दी जल्दी पहुँचोंगे न तो total time अगर कम होगा तो अगले सी बात है total जो speed होगा वो बढ़ जाएगा क्योंकि अगर denominator कम हो रहा है तो टोटल स्पीड आपका जादा होगा जो कि यहां पर साफ साफ दिख रहा है बाट अगर आपका स्टॉपइज बहुत जादा है तो टोटल टाइम का कॉंपोनेंट बढ़ जाएगा जिस वज़े से ओवराल जो स्पीड का कॉंपोनेंट वो घटेगा जिस वज़े से यह 60 km कि अगर दिया हुआ है 75 km पर आवर एक ट्रेन का स्पीड है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि दाट्रेन कवर 75 km in one hour of time तो यह situation हमारा कब है जब वो without without क्या without stoppage वो travel करता है राइट बट दाट सेम ट्रेन हाज speed of 60 km per hour राइट इसका मतलब क्या है कि वो 60 km travel कर रही है एक घंटे में with stoppage right make sense तो यहां पर हम लोगों क्या समझना है कि 75 km है और यह 60 km है एक घंटे में जब वो train without stoppage जा रहा है तो वो 75 km travels कर रहा है और with stoppage जब जा रहा है तब 60 km travel कर रहा है तो कईना कई डिस्टेंस जो है वो हम travel हो रहा है एक घंटे में जब वो stoppage करकर के जा रहा है तो यह difference क्या हो रहा है हमें निकानला बेसिकली क्या है कि कितने मिनिट तब train stop कर रही है तो हमें में यह समझना है कि कि कितना distance cover नहीं हो पा रहा है एक घंटे में just because the train is stopping तो यह difference between the difference between the distance हम लोग निकालेंगे right difference between the distance क्या है 75 minus 60 now this is the difference right that is 15 km this 15 km is the difference that the train is not be able to complete because of the stoppages that it is having correct अब यह distance क्योंकि travel नहीं हो पा रहा है अब हम लोगों को जानना है कि कितना time इसका जा रहा है because of the stoppages तो इसका जो original speed है उसके साथ अगर हम लोग इसको divide कर दे we would understand कि कितने time तक कि stop हो रहा है time क्या होता है आपका distance by speed तो original speed से अगर हम लोग divide करेंगे for the distance जो कि cover नहीं हो पा रहा है because of stoppages तो हमारा time आजाएगा because of the stoppages ठीक है तो जो time है वो time क्या हो जाएगा total distance जो cover नहीं हो पाया that is 15 km divided by nothing else but the original speed that the train is traveling to original speed 75 इसको अगर हम divide करेंगे तो क्या जाएगा 1 by 5 and this is 1 by 5 hours what we have been asked is how many minutes does the train stop how many minutes को क्या करेंगे अपन hour को minutes में change करेंगे तो multiplied by 60 that is 12 minutes तो overall क्योंकि train 12 minute का रुकावट कर रही है उसी वजह से यह 15 km के distance नहीं travel कर पा रहा है एक थंटे के अंदर which is why the speed is basically getting reduced I hope यह चीज़ क्लियरली आपको समझ में आ गया है मैंने बहुत ही detail वे में इसको समझाने की कोशिश ताकि आपको डाउट ना रहे इस concept में because this is a very interesting questions often asked in the examination this is the conceptual understanding behind that all right अब मैं आपको बताता हूं कि इसको आप शॉर्ट तरीके से कैसे सॉल्व कर सकते हैं तो इसको शॉर्ट तरीके से जो सॉल्व कर सकते हो उसका एक डिरेक्ट फॉर्मूला है लाट इस टाइम जो टाइम आपको निकालने बोला है ताइम is equal to difference कि difference of the speed है ठीक है divided by nothing else but without stoppage स्पीड अब विदाउट स्टॉपज स्पीड मत्रब उसका बेसिक ओरिजिनल स्पीड जो है वहीं आपको डालना है यहां पर इसको ओरिजिनल स्पीड है बिसीकली विदाउट स्टॉपज 75 km per hour difference of the speed क्या है 75 km per hour minus 60 km per hour ये क्या आजाएगा 15 ये आजाएगा 75 तो इसको अगर डिवाइड करोगे तो क्या आजाएगा 1 by 5 hour what is 1 by 5 hour 1 by 5 hour is nothing else but 1 by 5 into 60 minutes that is 12 minutes so you are basically getting the same answer so this is a formula that you might use in any kind of questions asked of this time ठीक है तो आई होग ये चीज़ आपको clearly समझ में आ गया है तो मानके चलो अगर आपको question ऐसे घुमा के दिया जाता कि अगर time आपको ऐसे बोला जाता कि मानके चलो ये एक ऐसा तरीम है जिसका जो time है वो time जो है इसका lapse हो रहा है in order of the stoppages, stoppages के वज़े से जो time extra इस particular train को लग रहा है वो train का time है बारा मिनिट है अब train का जो without stoppage वाला speed है वो आपको दिया रहा है और यू माइट ask कि आप निकालो कि कौन सा आपका ये speed का है जो speed इसका width stoppage का है तो आप वहाँ पे तब क्या करोगे 12 equals to 75 minus x divided by 75 तब आप x निकालो कि तो किसी भी तरीके से इसको आप निकाल सकते हो concept मैंने आपको समझा दिया ये आपका overall universal formula है जो आप इस particular type of questions में use कर सकते हो in order to solve the questions got it moving forward to the next question तो यह हमारे पास अपना अगला question है first of all I would recommend कि आप इस question को पढ़ो and try to solve it by yourself तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है two trains start at the same time from A and B and proceed towards B and A at 36 km per hour and 42 km per hour तो यहाँ पे क्या है दो train है एक train यहाँ पे है मानके चलो और एक train यहाँ पे ठीक है तो यहाँ पे आप मेंली यह total distance यह cover करना इसको ठीक है अब क्या है two trains start at the same time from A and B मानके चलो यह train P है और यहाँ पे train U है ठीक है and proceed towards B and A मतलब Q इस तरफ जा रही है and P इस तरफ जा रही है ठीक है when they meet it is found that one train has moved 48 km more than the other ठीक है अब जब यह meet कर रहे है मानके चलो इस position पर यह meet कर रहे है ठीक है यह position का नाव लोग C मान लेता है ठीक है यह जब meet कर रहे है तब क्या बोल रहे है कि it is found that one train has moved 48 km more than the other तो अगर मानके चलो यह वाली train अगर x distance move की है तो यह वाली train कितना distance move करेगी x plus 48 in the same amount of time right same time में Q जो है वो x distance move की है और P जो है वो x plus 48 km कर distance move की है right what is the distance between a and b आपको में निकालना है x plus x plus 48 यह total distance आपको निकालना है यह basically क्या है x plus x plus 48 right यही total distance है यहां पर अगर x plus x plus 48 आपको निकालना है तो that is nothing else but 2x plus 48 यह आपका final answer होने बाला है but to find the final answer you need to find x तो यहां पर एक चीज जबी आसे टाइप of questions दिया रहता है ना when they are meeting at a certain amount of time or something like that तो आपको basically करना क्या होता है कि जो चीज equal है उसी के ऊपर आपको उस metric के ऊपर आपको एक equation फॉर्म करना होता है अब यहां पर क्या बोला है जब वो meet कर रहे है इस फाउंड़ वान ट्रेंड़ मोड़न दिया जब करेंगे always remember जब दो लोग तो meet कर रहे है opposite direction से आते वग तो जिस time पर meet कर रहे है वो time दोनों के लिए same होगा तो b जब यह x distance cover की है और sorry q जब यह x distance cover की और t जब x plus 48 distance cover की है और जब मिल रहे है तो वो x plus 48 का जो distance cover किया है वो उसी time पर किया है तो यह time भी t है basically और वही same time नहीं यह q cover किया है तो basically the metric of time is same for both the trains तो हम लोग क्या करेंगे बस time को एक दूसरे के साथ equalize करेंगे तो time क्या होता है तो basically time of q is equal to time of p what is time of q time of q is nothing else but speed sorry distance of q divided by speed of q and here time of p is distance of p divided by speed of p तो इसको अगर हम लोग further solve करेंगे distance of q क्या है भी distance of q आपका यहां पे देखो है x right and speed of q क्या है speed of q आपको दिया गया है यहां पे already दिया गया है that is 36 km per hour obvious सी बात है अगर यह कम distance cover कर रहा है तो इसका speed भी कमी होगा कभी distance cover कर रहा है तो यह logic आप apply कर लेना अगर आपको confusion होगी तो दूसरे देखेंगे पर क्या लिखा है distance of p right to distance of p क्या है भाई distance of p आपका x plus 48 at the same time यह distance cover speed of p बचा हुआ यहां पे दिया हुआ है that is 42 right तो इसको आप अगर solve करोगे तो x का value आ जाएगा around 288 this is in kilometers right अब हम लोग का answer क्या है answer ही 2x plus 48 तो 2 x 288 ठीक है plus 48 आपको करना पड़ेगा इसको अगर आप करोगे तो आपका जो final answer आएगा वो 624 km आएगा ठीक है calculatively शायद यह चीज़ गलत हो आप एक बार चेक करने ना अपने तरफ से solve करने बट the process that I have shown over here is the right process all right तो इसी तरीके से आपको मेलनी ऐसे meetings related questions को solve करनी होती है moving forward to the next question अब यहां पर क्या दिया होगा अब यहां पर दिया है two boys A and B starting from the same place walk at the rate of 5 km per hour and 5.5 km per hour ठीक है अब देखो यह start कर रहे same place से एक ही place से start कर रहे तो यहां पर अगर मान के चलो A start कर रहे है तो उसी एरिया से db start कर रहे है and they are starting to walk in that same line अब क्या है कि एक इंसान का जो rate है वो 5 km per hour है और एक इंसान का rate जो है speed है basically 5.5 km per hour what is the total time to take to be 8 km apart अब देखो यहां पर क्या बोला जा रहा है कि एक time के बाद देखा जा रहा है basically कि जो B है जिसका speed जादा है definite सी बात है कि अगर एक इंसान का speed कम है और एक इंसान का speed जादा है तो at one point of time B would be ahead of A correct तो यह अगर overall देखा जाए तो यहां पर बोल रहे है कि starting from the time that they have started running आप बदाओ कि कितने कौन सा time from the starting यह दोनों इस position में रहेंगे तो यह obvious सी बात है यह जो situation है यह situation अगर यहां से शुरुवार से time को देखा जाए अगर time यहां पर 0 था और इस position में time अगर T था तो दोनों के लिए यह time basically same यह होगा correct same time होगा दोनों के लिए तो यहां पर distance क्या है तो distance of b and distance of a is nothing else but 8 km now what is distance of b distance of b is nothing else but the time into the speed of b so time into the speed of b right and distance of a क्या होगा the same time into the speed of a right this is equal to 8 अब अपने को निकालना का है T को common ले लेते हैं 5.5-5 equals to 8 और उसके बाद अगर हम लोग solve करेंगे तो T क्या आ जा रहा है T into 0.5 is equal to 8 तो अगर हम लोग time यहां पर देखेंगे hours तो 16 घंटा जगन लोग इसी तरीके से जा रहे हैं the same rate इन दोनों का distance 8 km का होगा so this will happen after the time of 16 hours ठीक है तो I hope यह question का जो तरीका है और जिस तरीके से इसको solve करना है वो आपको बहुत ही important question है and at the same time आपका understanding बहुत जाद अच्छा हो जाएगा इस question को अगर आप तुछ से solve कर लेते हो ठीक है तो इसमें मैं आपको सबसे पहले तो एक conceptual तरीका बता हूं कि किस तरीकी से इसको solve किया जाता है conceptually आइडिया क्या है इस question की पीछे and then I'll share you a very interesting formula जिसके तुछ आप ऐसे questions को बहुत easily solve कर सक्के हो without taking much time ठीक है तो सबसे पहले इस question को discuss करते हैं आप पढ़ते हैं अच्छी तरीके से क्या दिया हुआ है कि two trains start from A and B at the same time ठीक है तो दो train से जो point A and point B से अपना journey start कर रहे हैं तो यहां मान के चलो point A से P एक ट्रेने जो start करी है और point B से Q एक ट्रेने जो start करी है अब इनका जो total distance और line of distance है वो A to B है right and proceed towards each other to reach B and A respectively तो Q basically जो है वो A तक पहुंचना चाहती है और B P जो है वो basically B तक पहुंचना चाहती है right अब क्या बोला है after crossing each other they take 81 and 49 hours respectively to reach their destinations तो after crossing each other मतलब एक ऐसा point होगा जो कि मान के चलो C है जहां पर P भी cross करेगा और Q भी cross करेगा और cross करने के बाद क्या हो रहा है कि they are taking 81 hours and 49 hours respectively तो यह जो cross point है इसके बाद क्या है कि Q को ऐसे 49 hours लग रहा है और P जो है P को कितना time लग रहा है पी को time लग रहा है रहा हूं 81 hours to reach the destination यह crossing के बाद का time दिया गया यह आपको समझना ज़रू दीए अब क्या दिया है कि find the speed of the second train is the first train to run at 70 km per hour तो पहला train का हमारा speed क्या दिया गया है 70 km per hour और यह दूसरा जो train है इसका हम लोगो speed निकाल है तो let us consider that speed is s तो मैंने आपको क्या समझाया था थोड़ी दिर पहले कि जब भी यह से meetings related problem दिया रहता है तो we would always try to equalize that metric which is same for both the systems that are going to meet correct तो यहां पे कौन से metric same है दोनों के लिए देखो जो distance cover कर रहे है Q और P finally वो distance same है क्योंकि P B A से B तक जा रही है और Q B B से A तक जा रही है तो since the distance of both of them are same we would use the metric of distance to basically find the answer ठीक है तो answer को find करने के लिए हम लोग distance को basically as a metric use करें अब देखो हम लोग किस तरीके से यह कर सकते हैं अब जबी भी हम लोग किसी भी चीज को meet कराते है from any starting point of time मानके चलो T 0 से लोग start किये at some point of time which is T इस time पर यह दोनों meet किया है जो कि starting point of time से same रहता है वो time तो at time T मानके चलो वो दोनों meet किये point C तो तो obvious सी बात है यह जो distance है point B to C का distance B to C का distance है वो दोनों trains के लिए same ही है correct क्योंकि यह train इस time में यह वाला distance कवर किये और एक certain time में यह भी उसी distance को तो अब हमें पता है कि train A का sorry train P का जो speed है that is 70 km per hour right and the distance C to B अगर हम लोग इस P के लिए निकालना चाहे तो total यह कितना distance होगा 70 km per hour into 81 hours because for P to cover the distance C to B it took 81 hours of time correct तो for the train P हम लोग ऐसा लिख सकते हैं कि यह जो distance B to C है वो B to C का distance क्या होगा 81 hours into 70 km per hour that is the total distance speed into time basically and at the same point अगर क्यों कम लोग देखेंगे तो यह B to C का distance cover करने के लिए with a speed of S it took a time of T correct तो this took around S into T correct अगर time T मान रहे है और this speed of Q अगर हम लोग S मान रहे तो इसको हम लोग मान के चलते equation 1 है similarly अगर हम लोग point A to C का distance को measure करें for both the trains तो इस train के लिए देखो 70 km per hour और time इसको कितना लग रहे है T लग रहा है because meeting point तक जाने के लिए दोनों train को एक ही time लगता है तो 70 km per hour into time T हो जाएगा उसके लिए and for the train Q देखो इसको 49 hours of time लगता है C से A तक जाने में और उसके speed S है तो 49 into S हो जा रहा है तो इसको अगर हम लोग further solve करेंगे SS cancel हो जा रहा है यहाँ पर 70 70 cancel हो जा रहा है तो यहाँ पर आ जा रहे T square इधर आ जा रहा है 49 right into आपका आ जा रहा है यहाँ पर nothing else but 81 तो अगर यहाँ से हम लोग P का value निकालेंगे तो क्या हो जाएगा 7 into 9 इसको ऐसे ही रहने देते हैं ठीक है आप चाहते हो तो multiply भी कर सकते हो but there is no point क्योंकि हमें क्या गरना है कि हमें S निकालना है तो S अगर निकालना है तो हम लोग को equation 1 में T का value पुट करना है इसका value क्या हो जा रहा है 90 km per hour तो यह आपका correct answer हो गया for the second train speed तो I hope यह जो पूरा process है आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया है बहुत ही important question and at the same time very interesting question as well to solve ठीक है अब यह तो हो गया आपका conceptual method I hope यह चीस clearly आपको समझ में आ गया correct अब मैं आपको बदाता हूं एक बहुती simple technique जिसके साथ इस पूरे question को आप एक minute के अंदर solve कर सकते हो and that is a very easy formula that you have to remember formula of this particular question क्या है formula है कि speed of train P divided by speed of train Q is equals to root over time of train Q divided by time of train P ठीक है तो यहां पर यह formula कैसे apply होगा देखो आपको क्या क्या चीज दिया गया है आपको first train का speed दिया गया है तो उसके जगा first SP हम लोग first train माल रहे थे तो 70 रख दो second train का speed अपने को निकालना था right time of the second train क्या दिया हुआ है time of the second train आपको दिया गया था 49 और time of the first train क्या दिया गया after meeting point 81 correct तो इसको further solve करो 70 divided by SQ is equal to 7 divided by 9 तो यहां से यह यह 10 में कड रहा है और आपका SQ का value आ जा रहा है 90 km per hour तो देख रहे हूं कितना easily आप इस चीज को solve कर पाए यह जो formula है इस formula में यह जो time दिया हुआ है this is the time that the train is taking to reach their destinations individually after their crossing time ठीक है cross करने के बाद एक दूसरे को जो time है वो time यह हमेशा याद रखना और speed जो है आपके लिए काफी जादा helpful रहा होगा इस वीडियो में हम लोग बहुत important कुछ questions सौल की है जो की आपका examination point of view से काफी ज्यादा helpful होने वाले है so thank you for watching this video